हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल Expert studies में। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे Gopal and the hilsa fish की summary. तो आइए शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, ये जो हमारी स्टोरी है वो एक कॉमिक फॉर्मेट में है। अब आप पूछोगे मैम कॉमिक फॉर्मेट क्या होता है, तो सुनिए, कॉमिक फॉर्मेट वो होता है जिसमें हम अपनी स्टोरी को कुछ पिक्चर्स की मदद से रिप्रेजेंट करते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि स्क्वायर और रेक्टेंगल बॉक्सेस बने हुए हैं जिसमें करेक्टर्स डायलॉग्स प्रेजेंट कर रहे हैं। तो ये जो स्टोरी है इसमें इस वक्त हिल्सा फिश का सीज़न चल रहा है, इस वजह से हर जगह हिल्सा फिश के ही बारे में बातें हो रही हैं। अब यहाँ पे आप देखोगे कि एक Fishmonger, Fishmonger कौन? वो पर्सन जो फ़िश को बेचता है, वो बोल रहा है सबसे कि आइए आइए आज फिशा, हिल्सा फिश लेके जाइए, क्योंकि उसके जो रेट हैं वो बहुत ही ज़्यादा लो हैं। वहीं पे दूसरी तरफ औरत एक आदमी से पूछती है कि आपने ये हिल्सा फिश कितने की ख़रीदी, तो वो आदमी बोलता है कि आप यकीन भी नहीं करोगे कि मैंने इसको कितने में ख़रीदा। तो यहाँ हर जगह कस्बे गांव में बात चल रही है, तो उसी तरह राजमहल में भी बातें चल रही हैं। वहीं पे एक राजा जी के जो मंत्री होते हैं वो राजा जी से बोलते हैं कि राजा जी मैंने एक हिल्सा फिश पकड़ी है, बहुत बड़ी है, वो आपको देखनी चाहिए। जो राजा जी होते हैं वो इस बात पे गुस्सा हो जाते हैं और बोलते हैं कि चुप हो जाओ, बस करो, तुम मछली बेचने वाले हो या मंत्री। तो जो मंत्री जी होते हैं वो बेचारे चुप हो जाते हैं और अपनी आंखें नीचे कर लेते हैं। जो राजा जी होते हैं उनको बुरा लगता है और वो बोलते हैं उसके लिए कि मुझे माफ़ कर दो, मुझे पता है कि हर जगह हिल्सा फिश का ही सीज़न चल रहा है, तो इसलिए हिल्सा फिश की ही बातें हो रही हैं। तो फिर राजा जी बोलते हैं कि ऐसा कोई भी इंसान नहीं है हमारे राज्य में जो हिल्सा फिश के अलावा कोई बात कर सके, पाँच मिनट के लिए भी नहीं कर सकता कोई हिल्सा फिश के अलावा कोई बात, चाहे वो Gopal ही क्यों ना हो। अब जो Gopal होता है वो इस पर बोलता है सोचकर कि राजा जी हम कर सकते हैं। तो राजा जी जी होते हैं वो बोलते हैं कि मैं तुम्हें एक चैलेंज देता हूँ, तुम्हें एक बड़ी सी हिल्सा फिश लेके आनी है मार्केट से यहाँ तक, और कोई भी पर्सन उसके बारे में एक सवाल तक नहीं पूछेगा। तो Gopal जो होता है वो इस चैलेंज को स्वीकार कर लेते हैं। फिर उसके बाद क्या होता है कि जो Gopal जी होते हैं वो जा रहे होते हैं कुछ दिनों के बाद हिल्सा फिश खरीदने के लिए, तो वो तैयार हो रहे होते हैं। तो इसी पे उनकी पत्नी जी पूछ लेती हैं कि आप हाफ शेवन मतलब आधी दाढ़ी बनाकर कहाँ जा रहे हो। तो इस पे Gopal जी बोलते हैं कि मैं हिल्सा फिश खरीदने जा रहा हूँ। तो फिर बोलते हैं कि आप अपनी दाढ़ी पर राख क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि वो राख लगाने लगते हैं। फिर वो बोलता है कि मैं आपको बता तो रहा हूँ हिल्सा फिश मैं खरीदने जा रहा हूँ। जो पत्नी जी होती है कि ऐसे मत जाइए, बहुत ही अजीब लग रहा है, वो नहीं मानते और चले जाते हैं। तो पत्नी जी लास्ट में बोलती हैं कि लगता है इन्हें कुछ हो गया, ये पागल हो गए हैं।
तो जब वो हिल्सा फ़िश लेके Gopal जी जो होते हैं हमारे राजमहल की तरफ जाते हैं तो एक बच्चा बोलता है कि मम्मी देखो, वो बहुत ही जो आदमी है उसको देख के हंसी आ रही है। वहीं पर दो आदमी और बोलते हैं कि देखो देखो लगता है ये आदमी ना पागल हो गया है। और दूसरा बोलता है कि ये आदमी Mystic है। Mystic मतलब कि आ, वो आदमी को Mystic बोलते हैं जो अपने आप को भगवान से जोड़ने के लिए जो प्रेयर संध्या करता है वो। तो वो बोलता है कि वो ये Mystic हो गया है Gopal जी को। तो जब Gopal जी राजमहल पहुंच जाते हैं तो वो बोलते हैं कि मुझे राजा से मिलना है, लेकिन जो सिपाही होते हैं वो Gopal जी को वहीं पे रोक लेते हैं। वो बोलते हैं Gopal जी से कि आप अंदर नहीं जा सकते, यहाँ से चले जाओ। जो Gopal जी होते हैं वो इस बात को सुनते हैं और जब वो फिर डांस और गाने लग जाते हैं। तो जब ये बातें सारी राजा जी के कानों तक पड़ती हैं तो वो बोलते हैं एक सिपाही को बुलाकर कि जाओ उस आदमी को बुलाकर लाओ जो ये गाने और डांस कर रहा है बाहर। तो जैसे सिपाही Gopal जी को अंदर लाते हैं तो जो मंत्री होते हैं वो उस आदमी को देख के, मतलब जो Gopal जी हैं उनको देख के पहचान लेते हैं और बोलते हैं कि ये तो Gopal जी हैं, और साथ ही बोलते हैं कि लगता है ये पागल हो गए हैं या तो इनका कोई मजाक चल रहा है अभी। तो राजा जब देखते हैं Gopal जी को, वो बोलते हैं कि तुम ठीक हो क्या, तुम बहुत ही भद्दे लग रहे हो, तुमने ऐसे ड्रेसिंग क्यों कर रखी है, इसका कारण क्या है? तो Gopal जी बोलते हैं कि महाराज लगता है आप कुछ भूल गए हो यहाँ पे। तो महाराज बोलते हैं भूल गया हूँ मैं कुछ? तो फिर जो Gopal जी होते हैं वो उनको एक हिल्सा फ़िश दिखाते हैं। वो कहते हैं राजा जी से कि राजा जी देखो, मैं यहाँ पे हिल्सा फ़िश लाया हूँ मार्केट से लेके पैलेस तक, और किसी ने भी मेरे से एक वर्ड भी नहीं पूछा हिल्सा फ़िश के बारे में। तो तभी राजा जी को याद आ जाती है वो बात, और वो इस बात को करके हंसने लगते हैं और बोलते हैं Gopal से कि Gopal तुमने वो अचीव कर लिया है जो कि असंभव लगता है। तो ये स्टोरी में बस इतना ही था। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको स्टोरी कैसी लगी, और आपने अभी तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं करा तो ज़रूर कीजिए, साथ ही स्टोरी को अपने फ्रेंड्स फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। Thank you friends and keep watching.